नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GlobalShare में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं diploma in computer application course के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये एक कंप्यूटर एप्लीकेशन का डिप्लोमा है और आज मैं आपको इसी के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक पूरे ध्यान से ज़रूर देखें और सुनें। दोस्तों, DCA एक वर्ष का डिप्लोमा कोर्स होता है। इसमें दो सेमेस्टर होते हैं, यानी एक साल का एक कोर्स होता है बारह महीने का, जिसमें छः छः महीने के दो सेमेस्टर होते हैं और हर छः महीने का एक सेमेस्टर हो सकता है। अब इसकी एलिजिबिलिटी क्या है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, DCA इंग्लिश में हम इसे DCA बोलते हैं और इसकी जो फुल फॉर्म है, यानी जो हम इसे पूरा जो इसका नाम है DCA का, वो है डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन। जी हाँ दोस्तों, अब चलिए बात करते हैं कि DCA आप कब कर सकते हैं या इसकी क्या एलिजिबिलिटी है। दोस्तों, आप बारहवीं के बाद, यानी जब आप ट्वेल्थ क्लास पास कर लें, उसके बाद आप डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन का कोर्स कर सकते हैं। अब इसके बाद बात आती है कि DCA कहाँ से करें। दोस्तों, इस सवाल का जवाब देना यहाँ पर उचित नहीं है, क्योंकि ऐसी कोई वेबसाइट, एक स्पेसिफिक वेबसाइट नहीं है जो, या कोई ऐसी संस्था नहीं है जो इस कोर्स को कराती हो। आप अपने नज़दीकी किसी भी कोचिंग सेंटर में जाकर संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि हर राज्य या हर क्षेत्र में अलग-अलग कोचिंग संस्थाएं हैं और अलग-अलग ऐसी कुछ संस्था भी हैं जो इसको बिल्कुल बेस प्राइस पर कराती हैं। बेस प्राइस का मतलब मेरा यहाँ पर इस चीज़ से है कि जो बिल्कुल स, कुछ अर्ध सरकारी होती हैं, जिनमें सिर्फ इसके नाम मात्र के ही पैसे लिए जाते हैं, जिसमें आपको सरकार की तरफ से ही सब्सिडी मिल जाती है, उसमें आपका कोई ज़्यादा खर्चा नहीं होता है। इसलिए इसका निर्णय आपको अपने नज़दीकी जितने भी शैक्षिक संस्थान हैं वहाँ पर एक बार आप जाकर अवश्य पता करें। और ध्यान यह भी रखना है कि आप DCA जहाँ से करें वह मान्यता प्राप्त संस्थान होना चाहिए। अब इसके लिए मैं आपको थोड़े मोटे-मोटे कुछ खास-खास वे बता देता हूँ कि संस्थान कौन से हैं, फिर आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि और कौन-कौन से संस्थान हो सकते हैं, या फिर एक बार आप गूगल जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, इसमें एक इग्नू है, आप इग्नू से कर सकते हैं, Indira Gandhi national open university, और एक A I S E C T है, और इसके अलावा एस एम यू और ऐसे ही कुछ और भी संस्थान हैं जो इस कोर्स को कराते हैं। अब हम बात करते हैं कि DCA की फ़ीस कितनी है, यानी डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन की फ़ीस क्या है। दोस्तों, तकरीबन चार से पाँच हज़ार प्रति सेमेस्टर इसकी फ़ीस हो सकती है। और DCA की जो अलग-अलग क्षेत्र और अलग-अलग संस्थाएं हैं वह उनकी अलग-अलग होती है।
कैटेगरी वाइज यानी अलग अलग क्षेत्र वाइज, जैसे उत्तर प्रदेश है, हरियाणा है, पंजाब है, इसके अलावा यह अलग अलग होती है। अब हम थोड़ा सा इसमें बात करते हैं कि DCA में सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं या मतलब टॉपिक क्या होता है, इसमें पढ़ाया क्या जाता है। दोस्तों इसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता है, इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड ही आपके सभी टॉपिक होते हैं, जैसे फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर और एमएस ऑफिस यानी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो सॉफ्टवेयर है, और एडोब फोटोशॉप, और इसके अलावा टैली जिसमें आप अकाउंटेंसी सीख सकते हैं, बेसिक चीज़ें, और इसके अलावा इंटरनेट चलाना सीखना और इंटरनेट से आप क्या क्या कर सकते हैं, और बेसिक प्रोग्रामिंग, और इसके अलावा कुछ और भी सब्जेक्ट होते हैं जो आपको DCA में पढ़ने को मिलेंगे। अब मैं बात करता हूं कि DCA करने के फ़ायदे क्या हैं। दोस्तों DCA करने के फ़ायदे बहुत सारे हैं, जिनमें से सबसे पहला तो ये है कि बीसीए यानी बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन के आपको सेकंड सेमेस्टर में सीधे प्रवेश दिया जा सकता है। शासकीय और अशासकीय संस्थाओं में इसे पूरी तरीके से मान्यता दी गई है। और अगर आपने DCA का कोर्स कर लिया है और उसके बाद आप बीए करते हैं तो और गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर भी आपको अच्छा खासा इसका मेरिट में फ़ायदा देखने को मिलेगा, क्योंकि आपके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा है और इसका आपको अच्छा ज्ञान है। और कंप्यूटर फील्ड में अगर आप जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ भी आपके अच्छे चांसेस चांसेस बन जाते हैं। तो दोस्तों आज आपने इस वीडियो में देखा कि DCA का फ़ायदा क्या है और DCA का कोर्स क्या है और आपको ये क्यों करना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आप ऐसी ही और भी अनेकों वीडियो चाहते हो तो हमारे चैनल को Subscribe करने के लिए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हम आप तक ऐसी ही नई नई वीडियो।